कुए में गिरने से बालिका की हुई दर्दनाक मौत सर्मत्रा उपखंड के रहरेई गाउं के पास की है घटना सर्मत्रा उपखंड में रहरेई गाउं के पास गुरुवार दोपैर को कुए में डूबने से एक बालिका की दर्दनाक मौत हो गई म्रतक बालिका छोटे छोटे बच्चों के साथ गाउं के पासी खेत में भैस चरानी के लिए गई होई थी इसी दोरान बालिका खेलते खेलते कुए में जाकी दी और बालिका की डूपने से दर्दनाक मौत हो गई धानब्रभारी देविंद्र कुमार शर्मा ने बताया कि म्रतक बालिका नैना जाटव पुत्री सुरेश जाटव उंब्र करीब पांस साल रहरे गाउं सर्मत्रा की निवासी थी जो की रहरेई गाउं के पास बने कुए में गिर गई और बालिका की डूबने की वजह से दर्दनाक मौत हो गई घटना की सूचना पर पुलिस ने घटने स्तल पर पहुच कर ग्रामिनों की मदद से बालिका के शब को कुए से बाहर निकलवाया और शब को सर्मत्रा सामुदाइक स्वास्त केंद्र लेकर पहुचे जहां पर सर्मत्रा पुलिस ने डाक्टरों की टीम से म्रतक बालिका के शब का पोस मार्डम करा कर शब परीजनों को सौब दिया पुलिस पूरी घटना की गहराई से जाँच में जुट गई है म्रतक बालिका के परिजनों की आर्थिक हालत ठीक नहीं है वही बालिका के परिजनों ने सरकार से सहायतार राशी दिलाए जाने की मांग की है आग रंटा पीशे पता पड़ा बच्ची वहां से अस्ताना सर्मोत्रा चेतर के गाउं रह रही में करीब एक डेड़ बजे की करीब एक पांच मर्शी है बालिका जिसका नाम नेना डॉटर ऑफ सुरेश जाती जाटव निवाशी रह रही जो अपने किसी खेलने के परपस से अपने वहां गई थी एक कुए के पास जो दुर्गाटनावस स्कुए में गर गई गामीनों की मदश से बच्ची के सब को निकाल लिया जिसको डेड़ बोड़ी को सीसी सर्मोत्रा में पीमर के लिए ले आएं कारवाई जारी है परजानों की तरफ से रिपूट मिल चुकी एक सचोटर्शी एर्पीसी मर्ग दर्ज का जांच की जारी है